तेरा मेरा रक्षाबंधन।
ऐसी छोटी छोटी बातों पे मारी लाडो इतने मोटे मोटे आंसू गिराएगी। रह पगली हो गई है के मैं हूं ना।
बापू सा।
अरे प्यारे से, थारे को किसी की नजर ना लगे, कितना चोखा दिख रहा है, ऐसा लग रहा है साक्षात उमेश सिंह जी हमारे सामने खड़े हैं।
ये सड़ा हुआ घी थारी ताई जी ने भिजवाया है। इसको पिंडदान में बनने वाले प्रसाद में इस्तेमाल होने वाले देसी घी से थारे को बदलना है, क्योंकि थारी ताई जी का कहना है कि यो सड़ा हुआ घी जब पिंडदान में मिलेगा तो पूरा का पूरा पिंड सड़ेगा। और शिवराज जो अपने बापू सा की आत्मा की शांति के लिए हवन करा रहा है ना, उसके बाप को तो क्या, उसको भी जिंदगी भर शांति ना मिलेगी। इसको बोलते हैं आग में घी डालना। शिवराज, अभी तो यही की आग है, अभी तो थारे सपने, थारी इज्जत और थारे बापू सा के पिंड दान की रस्म सब कुछ जलाकर राख कर दूंगा।
अरे क्या कर रहे हो यार अभी तक? ये तेल के डब्बे अभी तक यहीं रखे हैं, लेके जाओ इन्हें। अरे आप क्या यहाँ खड़े होके फूल संभाल लिए हैं? ये फलों का थाल। जाइए जाइए जाइए, बाहर हवन कुंड चल रहा है, किसी को अपनी जिम्मेदारी की नहीं पड़ी है।
बेचारे दोनों भाई बहन अपने बापू सा की बरसी मनाने चले और बेचारी तीखी मिर्च बरसी की बर्बादी का सामान खुद ही ढोके ले जा रही है। अब देखना इन अंगारों को मैं कैसे हवा देती हूँ।
अगर आज इसने पगड़ी पहन ली ना, हम तो रास्ते पे फेंके जाएंगे।
चकोरी रानी, यही मिलाना था ना, बस मैं झट से गया और फट से आया।
हम्म, जल्दी जा।
हम अभी ये बारूद हवन की सामग्री में मिला दूंगा। जब शिवा इस सामग्री को आहुति में डालेगा ना, उसके बाद होगा धमाका, बूम। और फिर शिवराज की इज्जत और यज्ञ दोनों का हो जाएगा स्वाहा।